सबसे पहले वीडियो देखने वाले सभी दर्सकों को मेरी तरफ से आज जोड़ गे राम राम मेरा नाम पवन चोवान गाउं कडू गवानिपूर जिला रेवाडी आज मैं सिर्ष नेतर्टव ने बाई निखेलियादव जिला डेक्स युवा मोर्चा ने और बाजबा जिला डेक्स प्रितम सिंग चोवान जी ने उनके कुसल मारक दर्सन से प्रेड़ होकर मुझे युवा उपादेक्स की दिम्यतारिक दी गई है तो मैं इसके लिए भाई निखेलियादव और बड़े भाई प्रितम सिंग चोवान जी का धन्यवाद करता हूँ और मुझे जो दिम्यतारी दी गई है उसकी मैं पूरी अपने कुसल नेतरतव करता हुए से अपनी दिम्यतारी का पालन करूँगा और भारती जंदर पार्टी के विकास कारियों को जगे जगे पुचा कर बताकर पार्टी के छवी को चारतांद लगाँगा मैं अपना 100% पार्टी को देखता हूँ और इसलिए मैंने भारती जंदर पार्टी को जोईन किया है सदस्का ग्रेन की है आज मेरे साथ सैकड़ो युवा साथी मोजूद थे और सभी भाईयों ने अपना चोटा भाई बड़ा भाई मान कर मेरे साथ यहां पे आए हैं और पार्टी के जो नए जो खीरती माने उस्ताफित करने का काम किया है इसके अलावा मैं सिरिनाम जंसेवा संगठन चलाताओं जिसका संचालेक मैं खुद हूँ हमारे संगठन ने समझ 36 विरादरी के भाईचारे के सहयोग से आज तक लगबग 33 गरीब बैटियों की साथी में सहयोग कर चुके हैं यह सब 36 विरादरी के भाईचारे के सहयोग से हो पाया है मैं उन सभी भाईचा धन्यवाद करता हूँ मैं अपनी जिम्मेवारी को तूरी निष्टा और करता हुए का पालन करूँगा और कभी भी कोई गलत कारिये नहीं करूँगा पार्टी की छवी को खराब करने कारिये कभी नहीं करूँगा जिला मंत्री जिला सच्छी व्यामोर्चा वराया है इसके लिए मैं भाईची मुदिया का दन्यवाद करता हूँ प्रदेश अध्यक्स जो सब्सक्राइब और फिंतम चोहांजी अध्यक्स उनका भी धन्यवाद करता हूँ अब सिर्श नेथर्टाव का आइमोन गुडला उपाद्यक्स और आइपकरन आइस सब का धन्यवाद करता हूँ अब कि अध्यक्स नेथर्टाव करता हूँ अध्यक्स नेथर्टाव करता हूँ और इस रवादी का अलगी युवाओ का दिखेगा कि युवा मोर्चा है तयार अब की बार 400 पार युवा मोर्चा है तयार अब की बार 400 पार तो 400 पार अब के लिए के जाड़ है युवाओ में और मेरको जो जिम्मेदारी दी है उसको मैं पिल्कुल अच्छे से निभाँगा पार्टी की जो भी जिम्मेदारी दी है पहले भी हम समास सेवा से चुड़े रहे हैं युवाओ का जोस उमरा है यहां पर कलने की लवाई ने बताया है कि 700 नहीं हजार युवाओ यहां से जाएंगे और 1500 गाड़ी बटा युवाओ 200 जाएंगे जिस तरह से रेवाडी के अंदर युवाओ का जोस है वो देखने को मिल रहा है इस बार जैसे बताए कि राजस्त और हर युवाओ मिल करके भाग ले रहा है इसमें जहांब दस क्या पर करते हैं उसमें 500 एकटे हो रहे हैं दस हमने अपने युवाओ साथियो का आज यहां पर बुलाया था और पद निकिल भाई ने दिया है तो इसमें 500 साथिय एकटा ओने क्यों कर रहे हैं उसी तरह से पर पार्टे के लिए करमत कारी करता रहे हैं उन सभी साथ यहों को पार्टे से जोडने का काम किया है अमने दो महामंत्रियों को टीम के अंदर सामिल किया है, सात उपादेक्स से जो पार्टी का डेकोरम होता है, उस अनुसर हमने सबी साथियों को अपने जिले की टीम में समलिट करने का काली है देखें जी, का जाता है, किसी देश की इमती वाहिवाव के कंदों पर निर्वर करती है, और युवाव आज हर वर्ग और हर छेतर के अंदर सबसे आगे है, कोई दुराई नहीं, कोई सेक्टर नहीं, कोई फिल्ड नहीं, जाई युवाव की बागिदारी ना रही हो, हमारे जादरनी परदान मंतिर से नरेंदर मोधी जी ने भी विक्सित भारत का सपने एक सयोज, जो अपने अंदर उन्होंने सोचा है, 2047 तक उसके अंदर भी उन्होंने युवा शक्ति को एक मजबूत इस्तम बताया है, उसी को मद्देना जड़कते वे हमने सभी युवाव को पार्टी से जोड़ा है, कि जो पार्टी को मजबूत करे, युवा मोर्चा को मजबूत करे और जादा जादा युवाव को जोड़के रखे, हमने साथ उपादक्से का चैन किया है, हमने छे सचिव का चैन किया है, हमने आईटी, मेडिया और कोसादेक्से को टीम के अंदर करेंगे और यहां से युवा मोर्चा की सो गाडियों के साथ युवा मोर्चा वाप समलित होगा और साथ सो के लगबग युवाउं की भागिदारी इसरे लिके अंदर होने वारी है संदेश यही है कि युवा जोस युवा ताकत उन नई उमंग के साथ हम सब मिल जूलकर काम करेंगे और एक जो भाई चारा है उनको सभी को साथ लेके चलने का हम अबारा पुरा परियास रहेगा सभी लोगों को हम साथ लेके आगे चले और सभी को आगे बढ़ाने का विकार करने पिए आगे नोन अपने नहीं तारी तारी आगे चारी था जूलकर की अगे सबी तारी करताओं को युवा जो आख ने परिफशा रखताओं कि इनके ने थतरतों में युवा मोर्चा नित नहीं भुन दिया चुए और रेवारी युवा मोर्चा का प्रचंग पूरे परदेश में पराला, इसलिए बहुत कुछी आभी से है, मोदी जी के नाम से हर कारी जर साह हमारे उस सामय है, पूरा जन्द मानस देवाडी का सामय है, मेरी तोष्टों, पचास के आसपास हमारे यहां के पसे, और दोजार फोती गाड़ी है, इस रेली में जायेगी, और मान में परदान मंत्री जी का अभिननन स्वागत महा सराई, बहुत अच्छा एप्रिकी जी नो, तो दोन्हों महमंंत्री, तहले अमनकसाना इने ही, तली करी तर्गी में महमंत्री थे, और अब अरून तवर को इन्हों ने दूसरा महमंत्री में थे, उपध्देश भी सारे, उ और एकड़ दूआ उर्जावान है इनके सच्छी हुए और बहुत अच्छी टीम निकली बनाई है जाहिर सी बात देश का युवा सोस्ता है पालिटी के लिए देश के बारे में आज के युवा हमें राष्ट्रवाद राष्ट्र पर्थम लेके चल रहा है जाहिर से युवा देश है और मोगी जिन जो पीछे अपना बताया था उसके अंदर कहा था किसान नाडी युवा और ग्रीब हमारा लक्षे है इनी का अभिकास इनी की उन्ती और इनी की तरक्ती तो फोकस रहेगा परसो अपने नूर ये माड़ी रेल्वेस्टेशन जो है प्राइट कारिडॉर जो बन रहा है इस्टन प्राइट कारिडॉर इसका भी माननी प्रदान मंत्री के एहमदाबाद से वर्चल उट गाटन करेंगे जिसको हम पूरी टीम के साथ और पूरे रेवाडी के कारिये कर अपना ठोटवाल जो गाउं है इस जगह पर ये उजगाटन होगा वहां परदान मंत्री जी लाइव रहेंगे तो वहां हम उसको सुनें जी यह बहुत बड़ा प्रोजेक्ट बार चरकार का करीब 3300 किलोमेटर का ये प्रोजेक्ट और विशो में किर्थी माने डबल लाइन और 3300 किलोमेटर ये 1300 किलोमेटर एक तै समय में पूरी करना ये विशो रिकाउड